Hello friends, welcome to A24 knowledge a official YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे government of Tripura JRBT LDC recruitment 2020 का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वीडियो में आपको जो भी डिटेल में बताने वाला हूँ इससे रिलेटेड आपको जानकारी मिल जाएगी jobrasta डॉट कॉम पर। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये वैकेंसी है एलडीसी की पोस्ट, इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई आप 19/12/2020 से 30 जनवरी 2021 तक कर सकते हैं। ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फीस, साथ में फ्रेंड्स वैकेंसीज की डिटेल, आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस, आपका सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेबस, सबकी सब डिटेल्स आपको यहाँ पर अवेलेबल है। डिटेल्स में जाकर आप डिटेल को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको अप्लाई का लिंक भी यहाँ पर मिल जाएगा। बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर इसके ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के बारे में। तो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, जिससे फ्रेंड्स आपको लगातार लेटेस्ट अपडेट मिल सके। बात करते हैं फ्रेंड्स अब इसके ऑनलाइन अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये आपका ऑनलाइन पोर्टल है और यहाँ पर आपको एक मैसेज मिल रहा है, other state candidate can register from December 21। तो फ्रेंड्स 21 दिसंबर से अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कैसे करना है उसकी प्रोसेस हम यहाँ पर बात कर लेते हैं। अब ये है आपका लॉगिन सेक्शन। लॉगिन करने के लिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो आपको न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर कुछ बेसिक जानकारी आपको फिल करनी है। सबसे पहले आपका पूरा नाम आप यहाँ फिल करेंगे, आपकी मेल आईडी आप यहाँ फिल करेंगे, आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको फिल करना है। अगर आपके पास कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। आपकी डीओबी क्या है, डेट ऑफ बर्थ, तो डेट मंथ एंड ईयर आप यहाँ फिल करेंगे। और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको एक पासवर्ड जनरेट करना है। अब जो पासवर्ड आप जनरेट करेंगे ये उसमें आपके फ्रेंड्स एक अल्फाबेट आपका अपर केस में, एक न्यूमेरिकल वैल्यू और एक स्पेशल कैरेक्टर उस पासवर्ड में होना चाहिए। ये ध्यान रखिएगा, अगर ये पासवर्ड में आपके नहीं है, मतलब अपर केस नहीं है, अगर आपके स्पेशल कैरेक्टर नहीं है या फिर न्यूमेरिकल डिजिट नहीं है 0 से लेकर 9 तक, तो फ्रेंड्स आपका ये पासवर्ड यहाँ पर कंफर्म नहीं होगा। इसलिए पासवर्ड में इन चीज़ों को ध्यान रखें और इसके बाद फ्रेंड्स इस पासवर्ड को कंफर्म करने के बाद आप यहाँ से रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के बाद फ्रेंड्स आपके मोबाइल नंबर पर या मेल आईडी पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको फ्रेंड्स यहाँ पर वेरीफाई करनी होगी। इसके लिए फ्रेंड्स आप इस ओटीपी को यहाँ पर टाइप करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से वेरीफाई करेंगे इस ओटीपी को। ओटीपी वेरीफाई होने के बाद फ्रेंड्स आपने मेल आईडी या मोबाइल नंबर से और जो पासवर्ड आपने बनाया होगा और ये कैप्चा कोड डालकर आप लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है ये स्टार्ट हो जाएगा और फॉर्म स्टार्ट होने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो नाम है वो दोबारा से आपको यहाँ पर एंटर करना है। First name, middle name and last name. आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आ जाती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप एडॉक टीचर से यहाँ पर डिस्चार्ज हुए हैं तो आप यहाँ पर टिक कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका जेंडर सेक्शन, आपका जेंडर आप सेलेक्ट करेंगे, आपका फादर नेम आप फिल करेंगे, मदर नेम फिल करेंगे यहाँ पर। इसके बाद आपकी कैटेगरी ऑप्शन है तो आपकी एससी एसटी जनरल कौन सी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप रिजर्व कैंडिडेट है तो आपका सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पर देना होगा। आपकी नेशनलिटी क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है। आपका Aadhaar card 12 digit Aadhaar card number आप देना चाहें दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो यहाँ पर टिक कर सकते हैं, एक्स सर्विसमैन है या फिर आप पीआरटीसी हैविंग है आपके पास, या फिर फिजिकल चैलेंज कैंडिडेट हैं आप, एनसीएस रजिस्ट्रेशन अगर आपके पास अवेलेबल है, जो भी जानकारी आपके पास अवेलेबल है आप उस पर टिक या उसको फॉर्म को यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। नहीं है तो आप उसको ब्लैंक छोड़ेंगे और उसके बाद सेवन नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आएगा आपका एड्रेस सेक्शन। तो एड्रेस सेक्शन में देखिए आपका विलेज, टाउन, सिटी या नेम ऑफ लोकलिटी, आपका डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। अभी यहाँ पर आपको अदर स्टेट का ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो जैसा आपको स्टार्टिंग में मैंने बताया 21 तारीख के बाद जब आप यहाँ पर अप्लाई करेंगे आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो डिटेल्स हैं आपके अदर स्टेट की वो भी मिल जाएंगी। इसके बाद आपका सब डिवीजन, ब्लॉक, आपका पीओ नंबर मतलब post office number, pin code, आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करेंगे। अगर परमानेंट और आपका प्रेजेंट एड्रेस सेम है आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग भी एंट्री कर सकते हैं। और ये आपके एड्रेस सेक्शन है तो आपका जो भी एड्रेस है वो आप अपने अकॉर्डिंग फिल करेंगे और इसके बाद सेवन नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका नेक्स्ट ऑप्शन है क्वालिफिकेशन डिटेल्स का। तो यहाँ पर देखिए आपको qualification number 1, number 2, number 3 और इसके बाद हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, इनके ऑप्शंस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आपको स्टार मिलता है एक पर क्योंकि मैंडेटरी यही है। अब माध्यमिक या टेंथ स्टैंडर्ड जो आप सेलेक्ट करना चाहें, माध्यमिक करना चाहें माध्यमिक कीजिए, टेंथ स्टैंडर्ड करना चाहें टेंथ स्टैंडर्ड कीजिए। आपके बोर्ड का नाम, आपका इंस्टीट्यूट का नाम, मतलब कहाँ से आपने ये की है क्वालिफिकेशन, आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, टोटल मार्क्स कितने नंबर का आपका पेपर हुआ था, कितने नंबर आपने गेन किए और आपकी परसेंटेज क्या है और आपका डिवीजन क्या है। तो ये बेसिक जानकारी आपको अपने टेंथ की, एसएससी की, माध्यमिक की आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। इसके बाद friends name of the qualification number 2 में ट्वेल्थ या उसके इक्विवेलेंट डिप्लोमा, उसकी डिटेल्स आप देना चाहें दे सकते हैं। मैंडेटरी नहीं है बिल्कुल भी क्योंकि 10वीं क्लास पास आउट के लिए वैकेंसी है। अगर आपके पास ये अवेलेबल है तो आप यहाँ पर ट्वेल्थ या डिप्लोमा की एंट्री दे सकते हैं। इसमें सेम आपके बोर्ड का नाम, आपके इंस्टीट्यूट का नाम, year of passing, total marks, marks obtain, percentage, division आप फिल करेंगे। ऐसे ही फ्रेंड्स तीसरी क्वालिफिकेशन में अगर आपके पास कोई भी क्वालिफिकेशन है आप दे सकते हैं। और यहाँ पर है हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, अगर आपके पास कोई भी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। बेसिक जानकारी ही आपको फिल करनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपका ई सेक्शन है क्वालिफिकेशन इन कंप्यूटर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके पास सबसे पहले देखिए कंप्यूटर को ऑपरेट करने के प्रोफेंसी इन टाइपिंग ऑन कंप्यूटर आपके 30 word per minute speed in English या फिर 25 वर्ड पर मिनट इन बंगाली आपके पास होना चाहिए। तो आप यहाँ पर आपकी जो क्वालिफिकेशन है अगर कंप्यूटर में तो आप उसके बारे में बता सकते हैं, कितने परसेंटेज आपकी है क्वालिफिकेशन कंप्यूटर में, जो भी सर्टिफिकेट है वो आप देंगे। आपकी टाइपिंग स्पीड क्या है कंप्यूटर पर उसकी जानकारी आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो ये आप यहाँ पर बेसिक जानकारी फिल करेंगे और उसके बाद ही यहाँ से सेवन नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपके यहाँ पर सेल्फ डिक्लेरेशन का, जहां पर आपको फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं।
जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। साइज आपको यहाँ पर दिया गया है। फोटो का जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि आपको जो फोटो एंड साइन है वो आपको जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करना है। साइज आपके सामने है और यहाँ पर आप इसको अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पर आप अपलोड करेंगे फोटोग्राफ को, यहाँ पर अपलोड करेंगे सिग्नेचर को। इसके बाद आप प्लेस का नाम लिखेंगे जहाँ से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हैं। इसके बाद आपका सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आप कहाँ लेना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद डेट आपकी आ जाएगी और सब डिवीजन आप यहाँ पर कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट कर लें और इसके बाद आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप आपका आएगा पेमेंट का, जहां पर आपकी पेमेंट आपको कंफर्म करना होगा। इसके लिए आप मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां पर अपना मोबाइल नंबर और मेल आईडी डालनी है और उसके बाद आपको यहां से इसमें प्रोसीड करना होगा। तो मैंने फ्रेंड्स यहाँ पर अभी सैंपल के तौर पर नंबर्स यहाँ पर एंटर कर दिए हैं आपको शो करने के लिए। तो कार्ड का ऑप्शन, आपको नेट बैंकिंग का ऑप्शन मिल जाता है। आप किसी भी कार्ड से, किसी भी बैंक की नेट बैंकिंग से यहाँ पर पेमेंट अपना कंफर्म कर सकते हैं। कंफर्म करने से पहले फ्रेंड्स आपको वेरीफाई होना ज़रूरी है कि आपने जो डिटेल्स फिल की हैं वो बिल्कुल आपने सही फिल की है। पेमेंट कंफर्म होने के बाद फ्रेंड्स लास्ट स्टेप मिलेगा आपको व्यू एप्लीकेशन का, जिसमें आपका जो भी यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म है उसको निकाल कर अपने पास आप रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और सबसे इंपॉर्टेंट बात फ्रेंड्स क्या है कि यहाँ पर देखिए, अगर आप त्रिपुरा निवासी हैं तो फ्रेंड्स आप अभी रजिस्ट्रेशन करके फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप अदर स्टेट कैंडिडेट हैं तो फ्रेंड्स अभी आपका रजिस्ट्रेशन लिंक ओपन नहीं हुआ है। अदर स्टेट कैंडिडेट यहाँ पर देखिए दोबारा से आपको मैसेज मिल रहा है, other state candidate can register from इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बीस। तो फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान रखिएगा, अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं इक्कीस दिसंबर से। प्रोसेस मैंने आपको बता दी है, सेम यही प्रोसेस रहेगी। और फ्रेंड्स आपको यहाँ पर फ्रेंड्स जो सैंपल फोटोज हैं वो सब यहाँ पर इसकी वेबसाइट पर देखने को मिल जाती है। और पेमेंट आपका कंफर्म होने के बाद लास्ट में आपका जो प्रिंट है वो निकालकर अपने पास आप रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिर भी कोई क्यूरी है, कोई समस्या है, जैसे मैंने कहा आपको यहाँ पर वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाना है jobrasta डॉट कॉम के लिंक पर, वहाँ पर जाकर डिटेल्स को चेक करना है। आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिएगा। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.